हूँ, वह उसके उत्तर की कमी से बहुत असंतुष्ट था। लुओ कियान का चेहरा लाल हो गया और उसने झिझकते हुए कहा, म्यू, मास्टर म्यू, ऐसे मत बनो। उद्धरण चिन्ह। और क्या? म्यू युंजिन ने अपना हाथ छोड़ा, उसकी गर्दन के चारों ओर टाई खींची, फिर अपनी गोरी ठुड्डी को ऊपर उठाया, नीचे किया, उसके सिर को चूमा, उसके होठों को चूमा, बहुत हल्का चुंबन। फिर उसने चिल्लाते हुए पूछा, ऐसा मत करो। उसकी गर्म सांसें उसके शरीर पर गिरी, जिससे वह और भी शर्मिंदा हो गई। म्यू, मिस्टर म्यू, उसने हकलाते हुए कहा, ये कंपनी है। हाँ, मेरी कंपनी। म्यू यूंजिन ने सिर हिलाया, अपनी आंखें सिकोड़ ली और जोर दिया, मेरी कंपनी। उसके बाद उसने अपना सिर नीचे कर लिया फिर से और उन होठों को चूमा जिन्हें वह काफी समय से मिस कर रहा था। एक चुंबन और यह नियंत्रण से बाहर हो गया। जिस स्वाद से वह एक सप्ताह से वंचित था, वह निस्संदेह आकर्षक और पागलपन भरा था। उसने अपनी बाहें उसकी पतली कमर के चारों ओर डाल दी और उसे अपनी बाहों में दबा लिया। ठीक है। लुओ कियान उसके चुंबन से बेदम हो गई और धीरे से कराह उठी। हालांकि यह आवाज़ बेहद आकर्षक है, जिससे लोग लगभग पागल हो जाते हैं। अगले ही पल लुओ कियान को लगा कि उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया है और आकाश धुंधला है और पृथ्वी पर अंधेरा है। मू यूंजिन ने उसे सोफे पर फेंक दिया था। उसने उसके शरीर को ढांक दिया, उसके होठों को छोड़ दिया, उसकी नाजुक कॉलरबोन को चूमा, पूरी तरह से नीचे तक। साथ ही उसके हाथों ने उसके शरीर पर चलाने लगा। बाद में उसने उसके कपड़े खोलना शुरू कर दिए। मास्टर म्यू, मत करो, यहाँ मत करो। लुओ कियान को उसने इतना चूमा कि वो पूरी तरह से अपनी ताकत खो बैठी। कारण का एकमात्र निशान शेष रहने पर वह मदद नहीं कर सकी, लेकिन उसके पास पहुंची और उसे धक्का दिया। हालांकि वह थोड़ी सी शक्ति वास्तव में उल्लेख करने लायक नहीं है। मास्टर मू, उसकी आवाज़ लगभग रुंधी हुई थी। हर बार जब वह इस तरह करता था तो वह डर जाती थी। ऐसा लग रहा था मानो मुझे फिर से वह पागल रात याद आ गई हो। हालांकि उस रात की कई यादें अधूरी हैं, लेकिन मुझे हड्डी कुचल देने वाला दर्द अभी भी स्पष्ट रूप से याद है। इसलिए जब भी म्यू युंजिन की इच्छा सामने आई, उसने इसका विरोध किया। इससे मास्टर म्यू को भी असुविधा होती थी, लेकिन वह कभी भी उसे नहीं खा सकता था। मास्टर म्यू, उसका जुनून जारी रहा, लेकिन वह इसे अस्वीकार करती रही और उसकी कोमल आवाज ने लोगों के दिलों में खुजली पैदा कर दी।
और भी अधिक असहनीय। गु जेन काम करके वापस आया, दरवाजे तक गया, अपना सिर उठाया और कहा, ceo. परिणामस्वरूप उसने केवल एक शब्द कहा और दो लोगों को अंदर सोफे पर एक साथ लौटते देखा। सहायक गु अचानक भ्रमित दिखे। उन्होंने अपनी नाक पर लगे चश्मे को ऊपर किया, चुपचाप अपना हाथ बढ़ाया, कर्तव्यपूर्वक उन दो लोगों के लिए दरवाजा बंद कर दिया जो गर्म बातचीत कर रहे थे, और पीछे हट गए। वह कुछ ही दूरी पर पहरा देकर खड़ा हो गया। उसे डर था कि कोई अज्ञात व्यक्ति आएगा और उसके ceo के अच्छे कार्यों में बाधा डालेगा। लेकिन मैं चुपचाप इस बारे में सोच रहा था कि क्या मुझे पहले किसी को नया मोबाइल फ़ोन खरीदने के लिए भेजना चाहिए और गर्भ निरोधक गोलियां। हालांकि अंदर मौजूद दो उग्र लोग आखिरकार रुक गए। लुओ कियान के बार बार मना करने के बाद म्यूदा खड़े हुए, अपने कपड़े सीधे किए और उनका चेहरा पानी की तरह उदास था। उन्हें महिलाओं के साथ जबरदस्ती करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अन्यथा अपनी इच्छाओं के आधार पर मैं न जाने कितनी बार अधिपति को अपना धनुष झुकाने के लिए मजबूर कर देता। लुओ कियान शर्मिंदगी में सोफे से उठी और जल्दी से अपने गंदे बालों और कपड़ों को साफ करने के लिए चली गई, लेकिन उसने पाया कि उसके कपड़े एक बड़े छेद में फट गए थे और बिल्कुल भी खराब नहीं हो सकते थे। वह सोफे पर बैठ गई और बिना आंसुओं के अपने कपड़ों को देखने लगी। जो हिस्सा फटा था वह अभी भी छाती था और यहाँ तक कि अंडरवियर भी खुला था। मू युंजिन ने भी इस पर ध्यान दिया और अपनी आंखें मूंद लीं। यदि आप इसे नहीं देखते हैं तो ये ठीक है, लेकिन जब आप इसे देखते हैं तो यह आपको और भी अधिक असहज महसूस कराता है। धत तेरी की, उसने अत्यंत कुरूप देखकर मन ही मन शाप दिया। वह आत्मसंयम से रहित व्यक्ति नहीं है। पिछले कुछ वर्षों में जो महिलाएं मेरे दरवाजे पर आई हैं, उनमें से प्रत्येक पिछली से अधिक सुंदर हैं। लेकिन उसने अपनी पलकें तक नहीं उठाई। दूसरे पक्ष ने चाहे जो भी तरकीबें अपनाई, चाहे उसके कपड़े कितने ही खुले क्यों न हो, वे उसमें कोई इच्छा नहीं जगा सके। अप्रत्याशित रूप से जब वह लुओ कियान से मिले तो इच्छा अपने आप उभर आई और वह इसे नियंत्रित भी नहीं कर सके। नियंत्रण से बाहर होने की इस भावना ने मुयुनजिन को बहुत चिड़चिड़ा बना दिया। एक व्यक्ति जो हमेशा आत्मनियंत्रण में अच्छा रहा है, वह इस क्षेत्र में लड़खड़ा गया है, जो वास्तव में असुविधाजनक है। वह ठंडे भाव के साथ लुओ कियान की ओर चला गया। उसकी लंबी आकृति को देखकर लुओ कियान अचानक घबरा गई, उसकी आंखें धुंध से भर गईं और उसने कमजोर होकर कहा, यंग मास्टर म्यू, आप आप नहीं।
वह कहना चाहती थी, क्या उसने पहले ही उससे जाने नहीं दिया था? उसने दोबारा ऐसा क्यों किया? आना चाहते हो? आपने ये कैसे किया? अगले ही पल मू युंजिन ने आगे बढ़कर अपने गाल पर लगे घाव को छुआ। चोट गंभीर नहीं थी क्योंकि खून के धब्बे पहले ही साफ कर दिए गए थे, इसलिए अगर आप ध्यान से नहीं देखेंगे तो कुछ भी नहीं बता सकते। लेकिन मू युंजिन ने फिर भी इसे ध्यान से देखा। लुओ कियान स्तब्ध रह गई। आपने क्या कहा? आपको क्या लगता है कि मैं क्या कहना चाहता हूँ या मैं क्या करना चाहता हूँ? उसकी स्तब्ध अभिव्यक्ति देखकर मू युंजिन को पता चल गया कि वह गलत सोच रही है। नीची और उभरी हुई पूंछ का स्वर सुंदर और आकर्षक होता है। लुओ कियान ने अपना सिर हिलाया और जल्दी से समझाया, मैंने इसे अभी मिटा दिया, ये ठीक है। किंग क्विंकिंग को कंपनी से बाहर निकाल दिया गया है और आगे बढ़ने के लिए कुछ भी नहीं है। फोन कहाँ है? इसे किसने गिराया? किसी समय टूटा हुआ फोन मू युंजिन के हाथ में दिखाई दिया। लुओ कियान ने अपने होंठ भींचे और उसकी निर्विवाद निगाहों को देखा, अब झूठ बोलने की हिम्मत नहीं की और ईमानदारी से कहा, जब मैं किन क्विंकिंग के साथ बहस कर रही थी तो मैं गिर गई थी, उसे कंपनी से बाहर निकाल दिया गया है, इसलिए चलो इस मामले को आगे न बढ़ाएं। आगे कोई जांच नहीं। मू युंजिन ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। लुओ कियान ने सिर हिलाया। म्यूदा ने अपना मोबाइल फोन फेंक दिया, घूमे और अपनी मेज की ओर चले गए। चाय का एक घूंट लिया, भौहें चढ़ा ली और ठंडे स्वर में कहा, क्या आप भूल गए हैं कि मैंने पिछली बार आपसे क्या कहा था? ये सुनकर लुओ कियान ने देखा, उसने उसकी ओर देखा, भ्रमित होकर पूछा, तुमने कौन सा वाक्य कहा? उसने आखिरी बार उससे बहुत सी बातें कही और उसे नहीं पता था कि वह किस वाक्य का जिक्र कर रहा था। मू युंजिन का चेहरा काला पड़ गया, वह इतना गुस्से में था कि वह नाराज हो गया, ये बेवकूफ़ है। उसने अप्रसन्नता से उसकी ओर देखा और उसकी ठंडी आवाज़ फिर से सुनाई दी, अगली बार जब तुम्हें धमकाया जाए तो उसे पीछे से धमकाना याद रखना। क्या ये शर्मनाक नहीं होगा अगर उसकी महिला में भी उसे धमकाने की हिम्मत न हो? लुओ कियान को अपने दिल में गर्माहट महसूस हुई। उसने अपने होंठ भींच लिए, जलती आंखों से उसकी ओर देखा और एक पल के लिए उसे समझ नहीं आया कि क्या जवाब दे। मू युंजिन ने गू जेन से कुछ कपड़े लाने के लिए कहा और तुरंत अपना सूट जैकेट लुओ कियान की ओर फेंक दिया और कठिनाई से उससे दूर देखा।
उसे डर था कि अगर वह इसे देखता रहा तो दोबारा इसे सहन नहीं कर पाएगा। कल एक भोज है, शाम सात बजे मेरे साथ आओ। थोड़ी देर बाद वह मेज पर वापस चला गया, जानकारी पढ़ना जारी रखा और लुओ कियान से धीमी आवाज में कहा। लुओ कियान ने सिर हिलाया, अचानक कुछ याद आया और उसने अपना सिर हिलाया। मिस्टर म्यू, मुझे कल कुछ करना है, तो क्या आप इसे किसी और के लिए बदल सकते हैं? वह लगभग भूल गई थी कि वह सू किंग और बाई मोफेंग की सगाई में शामिल होने जा रही थी कल पार्टी। क्या कुछ गड़बड़ है? मू युंजिन ने अपना सिर उठाया और ठंडी आंखों से देखा। हाँ, कुछ तो है। क्या? उद्धरण, कुछ निजी मामले। धमाके के साथ दरवाजे पर दस्तक से दोनों के बीच बातचीत बाधित हो गई। सीईओ, मिस लुओ के कपड़े। गू जेन अपने खरीदे हुए कपड़ों के साथ अंदर चला गया। जब उसने अपने सीईओ का उदास चेहरा देखा तो उसके दिल में ठंडक महसूस हुई और उसकी रीढ़ में ठंडक दौड़ गई। सीईओ ने अपना काम पहले ही पूरा कर लिया है, फिर भी वह परेशान होकर असंतुष्ट क्यों दिखते हैं? कपड़े भी फटे हैं, लेकिन काम तो हो चुका है। उसे दे दो, मू युंजिन ने ठंडे स्वर में आदेश दिया। गू जेन के जाने के बाद उसने बिना सिर उठाए लुओ कियान से कहा, आप बाहर जा सकते हैं। लुओ कियान ने सोचा कि वह कल के बारे में फिर से पूछेगा और सोच रहा था कि कैसे उत्तर दिया जाए। अप्रत्याशित रूप से उसने दोबारा नहीं पूछा। उसे तुरंत राहत मिली। उसने अपना सामान पैक किया और काम पर वापस गई। गू जेन, सहायक गू बहुत व्यस्त था। वह अभी अभी अपने कार्यालय लौटा था और राष्ट्रपति म्यू उसे बिना बैठे ही वापस ले गया। जाओ और कल उसके ठिकाने की जांच करो। मू युंजिन ने अपना सिर उठाया, उसकी ठंडी आंखों में क्रोध का संकेत झलक रहा था। जाहिर तौर पर उस महिला के पास छिपाने के लिए कुछ था। निजी मामला, आप किसे देखना चाहते हैं? हाँ, गू जेन अभी चला गया। मू युंजिन का सेल फोन बजा। कमीने, मैंने किसी को जांच के लिए भेजा था। जिस लड़की का तुमने उल्लेख किया है वह सिर्फ तुम्हारी कंपनी की कर्मचारी है, मंगेतर नहीं। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे मूर्ख बनाने की? श्री म्यू पिछली बार से भी अधिक क्रोधित थे। उन्होंने लुओ कियान की पृष्ठभूमि की जांच करने के लिए किसी को भेजा और पता चला कि वह अब म्यू ग्रुप के लिए काम करती है। हालांकि मू युंजिन ने उसकी देखभाल की, लेकिन दोनों एक साथ नहीं रहते थे।
और मैंने इस सप्ताह उसे व्यक्तिगत रूप से देखा भी नहीं है। अविवाहित जोड़ों का क्या होता है? श्री म्यू, जो अपने परपोते को पाने के लिए उत्सुक थे, फिर से शादी के लिए दबाव डालने लग। दादाजी, मैं कुछ भी कहने की जरूरत नहीं है। शादी तीन महीने के भीतर तय होनी चाहिए, अन्यथा मुझे अपनी घरेलू पंजीकरण पुस्तिका लाओ और मैं तुमसे शादी करने के लिए किसी को ढूंढूंगा। श्री म्यू थे पहले से ही बहुत गुस्सा है। मू युंजन ने भौहें चढ़ा ली और एक पल के लिए चुप हो गया। दादाजी, मैं आपको एक महीने के भीतर विवाह प्रमाण पत्र भेजूंगा। फोन रखने के बाद महिला का नाजुक छोटा चेहरा उसके दिमाग में फिर से घबराया हुआ लेकिन प्यारा लग रहा था। म्यूदा ने अपने होंठ सिकोड़ लिए। श्रीमती म्यू की सीट उनकी थी। इस समय म्यू ग्रुप के बाहर प्रबंधक, क्या हो रहा है? ceo और उस महिला के बीच क्या संबंध है? किन क्विंकिंग ने चीज़ों का एक बक्सा उठाया और अनिच्छा से प्रबंधक की ओर देखा और पूछा। मैंने आपको पहले ही कहा था कि मैं आपको उस लुओ कियान को अपमानित नहीं करने दूंगा। क्या आप जानते हैं कि उसकी व्यवस्था ceo द्वारा की गई थी? योजना विभाग के प्रबंधक ने किन क्विंकिंग को अधीरता से देखा। यदि यह उसके परिवार के बुजुर्गों से संबंधित नहीं था, तो वह वास्तव में इस पर ध्यान नहीं देना चाहता था। ये औरत अहंकारी और अवज्ञाकारी थी। मैंने उसे पहले भी चेतावनी दी थी, लेकिन उसने नहीं सुनी। इस बार तो अच्छा हुआ, उसने चींटी के घोंसले में छुरा घोंप दिया था। फिर ceo प्रेमी के साथ उसका रिश्ता क्या है? किन क्विंग किंग अभी भी इस सवाल से ग्रस्त है। उसका ceo के साथ किस तरह का रिश्ता है? कौन जांच करने की हिम्मत कर रहा है? आप? प्रबंधक ने भौहें चढ़ाई, उसकी ओर देखा और चेतावनी दी, जब तक आप जा सकते हैं चले जाओ, अन्यथा अगर लुओ कियान ceo के सामने कुछ कहता है तो शायद जियांग चेंग, मैं अब और नहीं रुक सकता। इतना कहने के बाद मैनेजर जल्दी से चला गया। वह इस महिला की वजह से किसी परेशानी में नहीं पड़ना चाहता था। किन क्विंकिंग ने गुस्से में अपने पैर पटक दिए, अपनी चीजों को अपनी बाहों में लेकर घर के लिए टैक्सी ले ली। टैक्सी में बैठते हुए उसने गुस्से में अपने हाथ में कार्डबोर्ड बॉक्स को कुचल दिया, उसमें अपने नाखून गड़ा दिए और धीमी आवाज में शाप दिया, लुओ कियान, तुम लोमड़ी, तुम उस आदमी को बहकाने की हिम्मत कर रही हो जो मुझे पसंद है। तुम इस भुगतान का इंतजार करो, हम अच्छी गणना करनी चाहिए। इस ठंडी नज़र ने उसके सामने ड्राइवर को भी चौंका दिया और अपना सिर हिलाए बिना नहीं रह सका। आजकल के युवा लोग। लुओ कियान ने अपने कपड़े बदले और कार्यालय लौट आई और तुरंत अनगिनत निगाहें आकर्षित की। एक सहकर्मी ने मुस्कुराते हुए कहा, कियान कियान, आपके कपड़े बहुत सुंदर हैं।
आपने उन्हें कहाँ से खरीदा? लुओ कियान ने अपना सिर नीचे किया और अपने पहने हुए कपड़ों पर नजर डाली। यह एक और लंबी पोशाक थी, बेज रंग की, साधारण पैटर्न वाली लेकिन आरामदायक सामग्री के साथ। बहुत वह ब्रांड को नहीं पहचान पाए, लेकिन उसके तेज तर्रार सहकर्मियों ने इसे तुरंत पहचान लिया और आश्चर्य से कहा, हे भगवान, मैंने कल मॉल में ये पोशाक देखी और इसकी कीमत अड़तीस हजार युआन थी। यह अगला मॉल है। हमारी कंपनी को। हर कोई हैरान था। वे सभी जानते थे कि कंपनी के बगल के शॉपिंग मॉल में सभी विलासिता के सामान बेचे जाते थे और कपड़ों की कीमत आठ हजार से शुरू होती थी। गु जेन जल्दी में बाहर चला गया, इसलिए वह केवल निकटतम को ही चुन सका। लुओ कियान और अधिक अजीब ढंग से मुस्कुराया, लेकिन वह अपने दिल में शाप दिए बिना नहीं रह सका। धिक्कार है, अड़तीस हजार। वह एक साल में इतना खर्च नहीं कर पाती। खास बात यह है कि ये जिस कंपनी में है, उसने इतनी महंगी ड्रेस पहनी है। लुओ कियान अंततः असहज महसूस करते हुए सभी की प्रशंसा भरी निगाहों के नीचे बैठ गई। तभी उसने देखा कि यिन जियाओयान मुस्कुराते हुए उसके पास आ रहा है, उसे अस्पष्ट आंखों से देख रहा है और पूछ रहा है, कियान कियान, आपने ceo के कार्यालय में जाने के तुरंत बाद कपड़े क्यों बदले? क्या ceo ने उन्हें आपके लिए खरीदा था या? येन शियाओयान ने इधर उधर देखा। ये देखने के बाद वह अचानक खड़ा हो गया और लुओ कियान के कान पर लेट गया और फुसफुसाते हुए कहा, ये वही है जिसके बारे में आप अभी ceo से बात कर रहे थे। ceo इतना उग्र था कि उसने आपके कपड़े टुकड़े टुकड़े कर दिए, इसलिए मैं आपके लिए एक स्थायी खरीदा है, लेकिन इस बार स्कर्ट आपके साथ बहुत अच्छी तरह से मेल खाती है, आप बहुत सुंदर हैं। लुओ कियान के गाल लाल हो गए। तभी मुझे एहसास हुआ कि सभी की आंखें अस्पष्टता से भरी थीं। हालांकि वह म्यू युंजन के कार्यालय गई और वापस आकर नए कपड़े पहन ली, जो वास्तव में कल्पनाशील है। उसे अचानक अभी अभी उस आदमी की आंखों की चाहत याद आई और यहाँ तक कि उसके जलते हुए शरीर का तापमान भी। वह अब इसे स्पष्ट रूप से याद कर सकती थी और उसे लगा कि उसके गाल गर्म थे और उसका पूरा शरीर जलने वाला था। उसे इस तरह देखकर किसी ने दोबारा पूछने की हिम्मत नहीं की, लेकिन वे सब समझ गए। लुओ कियान का ceo के साथ चल रहा है अफेयर। दोनों के बीच का रिश्ता कुछ भी हो लेकिन सामान्य नहीं है।
जल्दी करो और काम करो, बात करना बंद करो। लुओ कियान ने भौहें चढ़ा ली और यिन जियाओयान की ओर देखा। जल्दी से जानकारी उठाए और काम करने के लिए अपना सिर नीचे कर लिया। जैसे ही उसने अपना सिर नीचे किया, उसने किसी को बड़बड़ाते हुए सुना, सहायक गु यहाँ है। लुओ कियान स्तब्ध रह गई। गुजेन उसे देखने नहीं आ सकता था। परिणामस्वरूप अगले ही पल गुजेन उसकी मेज पर चला गया और उसकी मेज पर मरहम की एक बोतल रख दी। ceo ने इसे आपको दिया। लुओ कियान ने उस पर नजर डाली। इसका उपयोग उसकी चोटों के इलाज के लिए किया जाना चाहिए। चेहरा। दरअसल उसका घाव बिल्कुल भी गंभीर नहीं है और संभवतः वह कल इसे नहीं देख पाएगी। लेकिन म्यू युनजिन अभी भी उसके बारे में ऐसा ही सोचता था और अपने दिल में गर्माहट महसूस करने से खुद को नहीं रोक सका। वह गु जेन को देखकर मुस्कुराया और कहा, कृपया राष्ट्रपति को धन्यवाद देने में मेरी मदद करें। उद्धरण चिन्ह। हाँ, गु जेन ने सिर हिलाया और बिना किसी भाव के चला गया। सभी हैरान हो उठे। ceo के विशेष सहायक के रूप में वह आमतौर पर योजना विभाग में बिल्कुल नहीं आते हैं। यदि कुछ भी होता है तो प्रबंधक आएंगे। ये लुओ कियान वास्तव में असाधारण है। अगले दिन लुओ कियान बाई मोफेंग और सू किंग के बीच सगाई की पार्टी में भाग लेने के लिए काम से छुट्टी लेने के बाद जल्दी से निकल गया। लुओ कियान के टैक्सी में बैठने के बाद एक सीमित संस्करण की स्पोर्ट्स कार सीधे पीछे चल रही थी। जाने के कुछ समय बाद ड्राइवर ने रियरव्यू मिरर पर नजर डाली और खुद को रोक नहीं सका और बुदबुदाया, पीछे एक कार क्यों चल रही है? ये सुनकर लुओ कियान चौंक गया। क्या यह मू युनजिन हो सकता है? वह जल्दी से बगल में मुड़ी और पीछे देखा, लेकिन यह वह काली मेबैक नहीं थी जिसमें म्यू युनजिन अक्सर बैठता था। लुओ कियान ने अपनी छाती थपथपाई और राहत की सांस ली। अगर यह म्यू युनजिन न होता तो बेहतर होता। वह नहीं जानती थी कि वह इस आदमी से इतना डरती क्यों थी। हालांकि वह उसके प्रति बहुत दयालु था, लेकिन जब वह नहीं चाहती थी तो उसने कभी भी उस पर बल प्रयोग नहीं किया। लेकिन वह बस उससे डरती थी। उसने अपने हाथ में पकड़े हुए घिसे हुए सेल फोन पर नजर डाली। अंदर संग्रहीत नाम अभी भी वुल्फ है। उसके लिए म्यू युनजिन एक भेड़िया था। हालांकि पीछे स्पोर्ट्स कार में काले सूट और गहरे धूप के चश्मे में एक आदमी ध्यान दे रहा था कि उसके सामने क्या हो रहा है। म्यू युनजिन ने अपनी ठंडी आंखें सिकोड़ ली। महिला काफी देर तक घबराए हुई पीछे देखती रही, लेकिन उसे कुछ नजर नहीं आया।
ये बेवकूफ़ यह नहीं सोचता कि उसके पास केवल एक ही कार है। लुओ कियान ने वास्तव में इस समस्या को नज़रअंदाज कर दिया। मुदा एक अमीर आदमी है जो दृढ़ इच्छाशक्ति वाले हैं। आज यह मेबैक है, कल ये बेंटले है और परसों ये कुछ और हो सकता है। अतः केवल मेबैक के माध्यम से उसकी खोज करना मूर्खता होगी। सड़क पर कुछ ट्रैफिक जाम था। इस दौरान लुओ कियान का सेल फोन कई बार बजा। सू किंग को किसी ने बुलाया था, जैसे उसे डर था कि वह नहीं जाएगी, इसलिए वह उससे आग्रह करती रही। हालांकि मिस सू का स्वभाव अहंकारी है। यहाँ तक कि अगर वह किसी से आग्रह करती है, तब भी वह नौकर को फोन करने के लिए कहती है। उसने सोचा कि लुओ कियान व्यक्तिगत रूप से उसे बुलाने के योग्य नहीं है। लुओ कियान उस स्थान पर गई और क्रूज जहाज पर चढ़ गई। साढ़े छह बज चुके थे। हालांकि सगाई की पार्टी अभी शुरू नहीं हुई थी, सभी मेहमान जल्दी आ गए, इसलिए वह बहुत देर से आई। निमंत्रण सौंपने के बाद बाहर पहरा दे रहे अंगरक्षक ने उन्हें जाने दिया। हालांकि जब लुओ कियान अंदर गई तो वह भ्रमित दिखी। चारों ओर मेहमान थे, आ रहे थे और जा रहे थे, ये बहुत जीवंत था। सू किंग को सफ़ेद रंग पसंद है, इसलिए हॉल के अंदर और बाहर हर जगह बर्फ की तरह शुद्ध सफ़ेद फूल हैं। बाहर कई सुनहरे पात्र भी लटके हुए हैं। मिस्टर बाई मोफेंग और मिस सू किंग का सगाई समारोह। हॉल में रोशनी बहुत सुंदर है, जिसमें विभिन्न रंग आपस में गूंथे हुए हैं और नर्म स्वर हैं, जिससे लोग परी कथा साम्राज्य में नहाए हुए लगते हैं। लुओ कियान ने एक गहरी सांस ली और जब उसने ये दृश्य देखा तो उसे अचानक थोड़ी ईर्ष्या महसूस हुई। जिससे आप प्यार करते हैं उससे हाथ मिलाना शायद हर लड़की का सपना होता है। वह बहुत देर तक बीच में मूर्खतापूर्ण खड़ी रही और अंत में एक परिचित को देखा और उसकी पुतलियां अचानक सिकुड़ गईं। लुओ वानचेंग और उसका परिवार उसकी ओर चले। लुओ कियान ने एक गहरी सांस ली और एन हुई की आंखों में कठोर भाव देखा और वह वापस होश में आ गई। यदि आप हारते हैं तो मत हारें। इतने वर्षों के बाद क्या आप अब भी इससे डरते हैं? इसके अलावा अब जब म्यू युंजिन उसकी रक्षा कर रहा है तो डरने की कोई बात नहीं है। मुझे एक गिलास शैंपेन दो, धन्यवाद। आखिरकार वह दस साल से अधिक समय से लुओ परिवार की बेटी के रूप में रह रही है, इसलिए वह अभी भी इस तरह की स्थिति को संभाल सकती है। उसने ट्रे ले जा रहे वेटर से विनम्रता से कहा, उसकी हरकतें आकर्षक थीं।
उनका हर कदम प्रसिद्ध परिवारों से कमतर नहीं है। ओह, मुझे वास्तव में प्रायोजक से प्यार हो गया। इस पोशाक की कीमत हजारों में है। लुओ शुआ ने अपने हाथ में एक कॉकटेल पकड़ रखा था और उसकी गहरी आंखों की छाया ने उसमें थोड़ा सा आकर्षण जोड़ दिया। उसने लुओ कियान की पोशाक को ध्यान से देखा और उपहास करने से खुद को नहीं रोक सकी। हालांकि इस तरह के भोज में शामिल होने के लिए आपको शाम की पोशाक पहनने की ज़रूरत है। आप सिर्फ स्कर्ट पहनकर क्यों आए? भले ही इसकी कीमत हजारों डॉलर हो, मिस सू की सगाई की दावत में ये बहुत जर्ज है, है ना? लुओ कियान ने कल की वही अड़तीस हजार बेज रंग की पोशाक पहनी हुई थी। कपड़ों का ब्रांड ठीक है, लेकिन यह वास्तव में इस अवसर के लिए उपयुक्त नहीं है। लेकिन उनके पास शाम की ड्रेस नहीं थी, इसलिए उन्हें ये पहनना पड़ा। छोटी बहन, आप ऐसा, हालांकि यह पोशाक शाम की पोशाक नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि यह बहुत आकर्षक है। लुओ तियानाजियांग ने अपने हाथ में रेड वाइन पकड़ी, उसे अपनी बहन से छुआ, लुओ कियान को दुर्भावनापूर्ण नजरों से देखा, मुस्कुराया और कहा, इस तरह हम अधिक वित्तीय प्रायोजकों को आकर्षित कर सकते हैं, है ना? उद्धरण चिन्ह। भाई, आपने यही कहा था। हाँ, कुतिया तो कुतिया होती है और अपना स्वभाव कभी नहीं बदल सकती। लुओ शुआ ने सहमति में सिर हिलाया। एन हुई ने यहाँ तक कहा, ओह, ये हमारे द्वारा की गई बुराई के लायक नहीं है। हमने पहले ऐसी बेशर्म लड़की को क्यों अपनाया? हमने उसे दस साल से अधिक समय तक पालने के लिए कड़ी मेहनत की, लेकिन जब घर पर कुछ हुआ तो हमने ऐसा नहीं किया। पर वाह, ये वास्तव में है। ठीक है, चुप रहो सब लोग। लुओ वानचेंग ने उन तीनों को रोका। फिर वह लुओ कियान की ओर चला और मुस्कुराते हुए कहा, कियान कियान, तुम बड़े हो गए हो और तुम्हें अपनी पसंद बनाने का अधिकार है, लेकिन आखिरकार हम एक परिवार हैं। हमें समय मिलने पर वापस जाना चाहिए और मिलना चाहिए। पिताजी को याद आती है, तुम बहुत हो। लुओ वानचेंग एक व्यवसायी के रूप में निश्चित रूप से वह लाभ के लिए सब कुछ करेगा। हालांकि लुओ कियान ने इस बार लुओ परिवार की मदद नहीं की, लेकिन क्योंकि उसके पीछे खड़ा व्यक्ति मु यूनजिन था, लुओ वानचेंग के मन में अभी भी एक छोटी सी गणना थी। वह लुओ कियान के स्वभाव को समझते थे। हालांकि वह इतनी कमज़ोर लड़की नहीं है जितनी ऊपर से दिखती है, लेकिन वह बहुत क्रूर भी नहीं है। यदि आप स्वयं चाले चले गए तो हो सकता है कि आपको कुछ बड़े प्रोजेक्ट न मिलें।
धन्यवाद श्री लुओ, मेरा अब लुओ परिवार से कोई लेना देना नहीं है। यदि श्री लुओ वास्तव में हमारे पुराने रिश्ते को याद करते हैं तो कृपया मेरे जीवन को फिर से परेशान न करें। लुओ कियान थोड़ा मुस्कुराया, लेकिन उसकी मुस्कान बहुत ठंडी थी। आप ऐसा नहीं कह सकते। ये सुनकर इनहुई चिंतित हो गई और उसने टोकते हुए कहा, हमारे परिवार ने आपको दस साल से अधिक समय तक पाला है। आप हमसे खाते हैं, हमसे पीते हैं और हम ट्यूशन का भुगतान करते हैं। आप ऐसा नहीं कर सकते। इतने हृदयहीन बनो। मैं तुमसे कहता हूँ, इस खाते को निपटाने के लिए हमें म्यू ग्रुप से कम से कम तीन प्रमुख परियोजनाओं की आवश्यकता है। लुओ कियान ने भौहें चढ़ा ली, एक कदम पीछे हट गई और ठंडे स्वर में कहा, मुझे व्यावसायिक मामलों में हस्तक्षेप करने का कोई अधिकार नहीं है। इतना कहने के बाद वह मुड़ी और चली गई। लुओ कियान, रुको। ये देखकर लुओ शुया तुरंत आगे बढ़ी और लुओ कियान की कलाई पकड़ ली, जाने दो। लुओ कियान अचानक क्रोधित हो गई। लुओ शुया को कोई परवाह नहीं थी। उसने कॉकटेल अपने हाथ में लिया और लुओ कियान पर डाल दिया। लुओ कियान की अभिव्यक्ति बदल गई और वह चकमा देना चाहती थी, लेकिन लुओ शुया ने उसे इतनी जोर से खींचा कि वह बिल्कुल भी हिल नहीं सकी। तभी उसे लगा कि उसने खुद को मूर्ख बना लिया है। अप्रत्याशित रूप से महत्वपूर्ण क्षण में किसी ने उसे जोर से खींचा और लुओ शुया को सीधे बाहर धकेल दिया। आह! वह आदमी इतना शक्तिशाली था कि लुओ शुया बिना तैयारी के जमीन पर गिर गया। फुसफुसाहट की आवाज आ रही थी, जो कपड़े के फटने की आवाज लग रही थी। कियान कियान, आप यहाँ क्यों हैं? एक सुखद आवाज आई, सौम्य और विनम्र, जिससे लोग बहुत सहज हो गए। लुओ कियान ने तिरछी नज़र घुमाई और सफ़ेद सूट पहने एक आदमी को देखा। उसके नैन नक्श तीखे थे और वह बेहद सुंदर था। उसके पूरे शरीर से अवर्णनीय सुंदरता झलक रही थी। उस आदमी ने उसकी ओर कोमल आंखों से देखा, जैसे उसने कोई खजाना देखा हो, और उसकी हल्की सी चीख बहुत परिचित लग रही थी, जैसे कि वे दोनों एक दूसरे को लंबे समय से जानते हों। बाई मोफेंग। लुओ कियान दंग रह गई। आखिरकार उसने उस आदमी को पहचान लिया जो एक साल से पागलों की तरह उसका पीछा कर रहा था। कियान कियान, तुम सच में मुझे नहीं भूले हो। बाई मोफेंग धीरे से हंसा। सगाई पार्टी का नायक सामने आया, लेकिन उसने अपनी मंगेतर के साथ रहने के बजाय किसी और को बचाया, जिसने तुरंत सभी का ध्यान आकर्षित किया। सबकी निगाहों को भांपते हुए लुओ कियान ने अपने चेहरे पर शर्मिंदगी का संकेत दिखाया, उत्सुकता से उसे दूर धकेल दिया और सीधी खड़ी हो गई।
वह मास्टर बाई की कोमलता का इस्तेमाल गलत जगह पर किया गया होगा। लुओ शुआ की आंखें ईर्ष्या से भर गईं और उसने अस्पष्ट अर्थ के साथ कहा, युवा मास्टर बाई की कोमलता का इस्तेमाल मिस सू पर नहीं किया जाना चाहिए। वह शर्मिंदगी में जमीन से उठ गई। कॉकटेल उसके पूरे शरीर पर फैल गया था और उसके बाल बिखरे हुए थे। वह वास्तव में शर्मिंदा थी। जब आसपास के लोगों ने इस बार समर्थन के बारे में सुना तो वे तुरंत दिलचस्पी लेने लगे। सभी जिज्ञासु निगाहें लुओ कियान पर टिकी थीं, जिन्होंने बेज रंग की पोशाक पहनी हुई थी। ये सुनकर बाई मोफेंग का चेहरा थोड़ा बदल गया और उनकी नाराजगी स्पष्ट थी। उसने लुओ शुया की ओर देखा, तुरंत अपने चेहरे पर मुस्कान दबा दी और ठंडे स्वर में कहा, ऐसा लगता है कि मेरे मामलों की देखभाल करने की आपकी बारी नहीं है। उद्धरण चिन्ह। इसके अलावा भविष्य में कियान कियान को धमकाना मत। यदि आप मुझे इसे फिर से करने दें, जब मैं आपको कुछ पोषण संबंधी बातें सुनता हूं तो आपके प्रति असभ्य होने के लिए मुझे दोष न दें। बाई मोफेंग के शब्द ऊंचे नहीं थे, लेकिन हर जगह खतरे का आभास था। लुओ शुआ ने गुस्से में अपने दांत पीस लिए और बाई मोफेंग के साथ बहस करने के लिए आगे बढ़ने वाली थी। अप्रत्याशित रूप से जैसे ही उसने एक कदम आगे बढ़ाया, उसने किसी को टिप्पणी करते हुए सुना, देखो उसकी स्कर्ट फट गई है और वह अभी भी इधर उधर भागने की हिम्मत कर रही है। उद्धरण चिन्ह। ओह, उसका अंडरवियर खुला हुआ है। ऐसा लगता है कि उसके पास एक अच्छा फिगर है। मुझे नहीं पता कि मैं कितने पुरुषों के साथ सोई हूँ। यहाँ बहुत सारे प्लेबॉय आते हैं और वे आसानी से गंदे शब्द बोलते हैं। जब लुओ शुया गिरी तो उसकी स्कर्ट फट गई थी। ऐसी जगह पर उसकी स्कर्ट का फट जाना और एक खुशहाल जोड़े का होना वाकई शर्मनाक था। ये देखकर लुओ ने अपनी भौहें उठाई और मुस्कुराते हुए कहा, बहन, जल्दी से कपड़े बदल लो। तुम्हारी स्कर्ट फट गई है और तुम अभी भी यहीं खड़ी हो। क्या तुम जानबूझकर खुद को बेनकाब करना चाहती हो? यह महिला विनम्र नहीं है और लुओ कियान भी अच्छा इंसान नहीं है। बदमाशी। सिस्टर लुओ शुया के साथ इतने वर्षों तक बहस करने के बाद वे दोनों अधिक से अधिक झगड़ालू हो गए हैं। लुओ कियान, घमंड मत करो, मैं तुमसे कहती हूँ। हाँ हाँ, लुओ परिवार की दूसरी महिला का नितंब वास्तव में अच्छा, सफ़ेद और कोमल है। मैंने सुना है कि वह हाल ही में तीन नावों की सवारी कर रही है और बहुत अच्छी है, खुश। लुओ कियान। ये सुनकर लुओ शुया के हाव भाव बदल गए। उसने उस आदमी को घूर कर देखा, फिर अपनी स्कर्ट ढकी और कपड़े बदलने चली गई।
वास्तव में मैं सुकिंग की सगाई पार्टी में आ सकती हूँ। ये वह थी जिसने निमंत्रण पाने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास किया और कड़ी मेहनत की। अन्यथा लुओ परिवार आने के योग्य नहीं होगा। इसलिए यहाँ के लोग लुओ परिवार से अधिक शक्तिशाली हैं। अगर वे उससे कुछ कहते भी हैं तो उसके पास खंडन करने का कोई रास्ता नहीं है। जब एन हुई ने सुना कि उसकी बेटी का अपमान किया जा रहा है तो उसका चेहरा गुस्से से लाल हो गया। उसने लुओ वानचेंग की आस्तीन खींची और कहा, क्या तुमने सुना कि उन्होंने क्या कहा? अगर आपको परवाह नहीं है तो आपकी बेटी की शादी कैसे होगी भविष्य? अंडस्को उनके सकल में हर कोई लुओ शुया द्वारा किए गए बुरे कामों के बारे में जानता था, तो यह कोई नई बात नहीं है। एनहुई इतनी गुस्से में थी कि उसका उन लोगों से लगभग झगड़ा हो गया था, लेकिन अंततः लुओ वानचेंग ने उसे रोक दिया। लुओ वानचेंग लुओ कियान के पास गए, दो बार खान से और कहा, कुछ दिन पहले जो हुआ वह आपकी बहन की गलती थी, लेकिन वह युवा और अज्ञानी है, इसलिए उसके साथ बहस न करें। वह युवा है, क्या ऐसा हो सकता है? मिस्टर लुओ बहुत छोटे हैं। लुओ कियान ने बर्फीली आंखों से लुओ वानचेंग को देखा और बार बार उपहास किया। जब लुओ वानचेंग और एन हुई ने उसे डू यीहेंग को दिया तो उन्होंने कोई दया नहीं दिखाई। आर ग्रेटर दैन। इसके अलावा सबसे पहले उसे गोद लेने का इस आदमी का एक उद्देश्य था। लुओ वानचेंग का चेहरा दुखी दिख रहा था और उसने भौहें चढ़ा ली और कहा, चाहे कुछ भी हो, मैं तुम्हारा पिता हूँ। उद्धरण चिन्ह। भले ही आप बड़े हों, अगर आप बहुत कुछ करते हैं तो आप सम्मान के योग्य नहीं हैं। बाई मोफेंग ने शांति से कहा। उसने लुओ वानचेंग को तिरस्कार की दृष्टि से देखा। लुओ वानचेंग उनके शब्दों से दब गया और पूरी तरह से अवाक रह गया। अंत में वह केवल मुस्कुरा सका और कह सका, आप व्यस्त हैं, आप व्यस्त हैं। बाई परिवार का युवा मास्टर कोई ऐसा व्यक्ति नहीं था जिसे वह अपमानित कर सके। लुओ वानचेंग के जाने के बाद बाई मोफेंग ने सौम्य मुस्कान के साथ लुओ कियान की ओर देखा, आज तुम मेरी सगाई की पार्टी में क्यों शामिल होना चाहते हो? लुओ कियान चुप रही और बस अपना सिर हिलाया। बाई मोफेंग ने आह भरी, अपना हाथ बढ़ाया और उसके सिर को धीरे से रगड़ा, जैसे कि अगले दरवाजे पर बड़ा भाई था। एक पल के बाद लुओ कियान ने उसे फुसफुसाते हुए सुना, कियान कियान, अगर तुम मुझसे अभी वादा करो तो मैं इस सगाई समारोह को तुरंत रद्द कर दूंगा। उसकी गहरी आंखें उसे करीब से देख रही थीं, जैसे कि वे आकाश की तारों की रोशनी में भीग गई हों। लुओ कियान ने एक सांस ली और उसका चेहरा थोड़ा लाल हो गया।
मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि वह ये सवाल पूछेगा। इतना लंबा समय हो गया है और वह हमेशा सोचती थी कि इतने लंबे समय तक उसका पीछा करने के बाद बाई मोफेंग सिर्फ मजाक कर रही थी। लुओ कियान अपना सिर हिलाने ही वाला था कि अचानक एक असंतुष्ट आवाज़ सुनाई दी, बाई मोफेंग, आप क्या कर रहे हैं? सु परिवार के दूसरे युवा स्वामी सु रुई ठंडे चेहरे के साथ चले आए। उनके पीछे कई सु परिवार थे सदस्य और बाई मोफेंग की बहन बाई कियान रॉ भी सूची में हैं। भाई, आप क्या कर रहे हैं? बाई कियान रॉ ने जल्दी से आकर लुओ कियान को दूर धकेल दिया और बाई मोफेंग से फुसफुसाया, आज वह दिन है जब आपकी और सू किंग की सगाई हो गई है, आप अभी भी उस लुओ कियानला के साथ बहस क्यों कर रहे हैं? लानत है, ये बुरा होगा अगर अमेलिया सू नाराज हो गई। कोई भी सू परिवार के बच्चे को नाराज करने की हिम्मत नहीं करता। बाई मोफेंग ने भौहें चढ़ा ली, उनके चेहरे पर नाराजगी के भाव थे। यह शादी वह नहीं थी जो वह चाहता था। अगर उसकी मां ने उसे मरने के लिए मजबूर नहीं किया होता तो ऐसा कोई रास्ता नहीं था कि वह उस पागल महिला सू किंग से सगाई करने के लिए सहमत होता। सू रुई की नज़र लुओ कियान पर पड़ी जो एक तरफ खड़ा था। जैसे ही वह बोलने वाला था, वह स्तब्ध रह गया। ये लड़की, लड़की, तुम्हारा नाम क्या है? इस समय सू परिवार का दूसरा बुजुर्ग जो था पीछे खड़ा था, कुछ बोला नहीं। अचानक वह लुओ कियान की ओर चला गया। सू किंग की मां लैन जी एक अमीर और कुलीन लैन परिवार की बेटी थी। वह एक समय जियान चेन की सबसे खूबसूरत महिला थी, जो अनगिनत महान पुरुषों को अपनी ओर आकर्षित करती थी। इसलिए अधेड़ उम्र में भी लैंजी की सुंदरता आश्चर्यजनक है। ऐसा लगता है कि समय उससे कुछ भी नहीं छीन रहा है, बल्कि उसे और अधिक स्त्री बना देता है। लैंजी पौराणिक अमर देवी हैं। इसलिए सू शाओ चेन, जो रोमांटिक क्षेत्र में थे, लैंजी से मिलने के बाद पूरी तरह से रुक गए। ये देखा जा सकता है कि श्रीमती सु अपने पति को 20 से अधिक वर्षों तक लगातार बनाए रखने और एक साथ छह बच्चों को जन्म देने में कितनी आकर्षक हैं। लैंजी ने लुओ कियान को ध्यान से देखा, आश्चर्य से जो उसकी आंखों में छिप नहीं सका। लुओ कियान ने भी उसकी ओर देखा, थोड़ा स्तब्ध, उसके चेहरे पर आश्चर्य था। आपका नाम लुओ कियान है? लैंजी ने अपने आसपास के लोगों की बातें सुनी और पूछा, लुओ परिवार की बेटी। लुओ कियान ने सिर हिलाया। लैंजी ने मुड़कर अपने पति की ओर देखा और मंद मंद मुस्कुराई, चलो चलें। उसने लुओ कियान को शर्मिंदा नहीं किया, जो अभी बाई मोफेंग के बहुत करीब लग रही थी। लेकिन मैं वास्तव में आश्चर्यचकित भी था। जब मैं छोटा था तो ये लड़की बिल्कुल मेरी तरह दिखती थी।
वह लगभग उसी सांचे में गढ़ी गई थी। अगर ऐसा न होता कि मेरी बेटी हमेशा मेरे साथ होती। लैंसी को ये भी संदेह था कि लुओ कियान उसकी बेटी थी। चेहरे के नैन नक्श और भौहें बिल्कुल एक जैसी हैं। लुओ कियान भी थोड़ा आश्चर्यचकित थी कि वह लैन जी से कितनी मिलती जुलती थी। हालांकि सु परिवार की युवा महिला सु किंग है, लेकिन उसका उससे कोई लेना देना नहीं है। कियान कियान, बाई मोफेंग ने उसकी ओर देखा और फिर से बोला, क्या तुम इच्छुक हो? यदि वह इच्छुक थी तो वह उसे ले जाएगा, भले ही वह अपने परिवार से नाता तोड़ ले। तुम क्या चाहती हो? बाई कियानरो, जो एक तरफ खड़ी थी, अचानक बोली, लुओ कियान की ओर इशारा किया और शाप दिया, मेरे भाई से दूर रहो, तुम बहुत गरीब और गरीब हो, तुम मेरी युवा प्रेमिका बनने के योग्य नहीं हो। बाई परिवार, अधिक से अधिक आप सिर्फ एक दर्शक हैं। चुप रहो। ये सुनकर बाई मोफेंग अचानक क्रोधित हो गया और उसने अपनी बहन को रोकने के लिए अपना मुंह खोला। चुप रहने के बजाय बाई कियानरो ने छींकते हुए कहा, भाई, मैंने जो कहा वह सच है। इस तरह की महिला की स्थिति निम्न है और वह भूत की तरह दिखती है। ये कैसे संभव हो सकता है? पॉप बाय से पहले कियानरो अपना वाक्य पूरा कर पाती, बाई मोफेंग ने उसे थप्पड़ मार दिया। भाई, तुमने वास्तव में मुझे इसके लिए मारा। बाई कियानरो एक पल के लिए स्तब्ध रह गई, फिर गुस्से से दहाड़ने लगी, जिससे उपस्थित सभी मेहमान अपनी ओर देखने लगे। लुओ कियान ने भाई बहन के झगड़े के दृश्य को ठंडी आंखों से देखा। एक पल के बाद वह आगे बढ़ी और शांति से बोली, मास्टर बाई, आपके प्यार के लिए धन्यवाद, लेकिन मैं, लुओ कियान, आत्म जागरूक हूँ और यह जाने बिना कि मैं क्या कर सकती हूँ, बाई परिवार में कभी कदम नहीं रखूंगी। आप और मिस सू किंग सगाई करने वाले हैं। मैं आपको एक खुशहाल शादी और अद्वितीय प्यार की शुभकामनाएं देती हूँ, और मुझे आशा है कि जब हम दोबारा मिलेंगे तो हम सिर्फ अजनबी होंगे। उद्धरण चिन्ह। इतना कहने के बाद लुओ कियान ने अपने हाथ में शैंपेन पकड़ लिया और एक शांत कोने में चली गई। वह आज सिर्फ क्लोजर लेने के लिए यहाँ आई थी। उसे उम्मीद थी कि बाई मोफेंग और सुकिंग की सगाई आसानी से हो जाएगी और बाई मोफेंग उसे परेशान करना बंद कर देगा। इस तरह वह इस मामले को लेकर दोबारा मुसीबत में नहीं फंसेगी। अमेलिया सु, वह उसे अपमानित करने का जोखिम नहीं उठा सकती। वह बाई परिवार को नाराज करने का जोखिम नहीं उठा सकती थी।
वह कम से कम अपना जीवन शांति से जीना चाहती थी। इस समय ड्रेसिंग रूम में सुकिंग मेकअप लगा रही थी और देश के शीर्ष मेकअप कलाकार उसके चारों ओर खड़े थे। उसके बगल में पड़ी एक्वा ब्लू हीरे से जड़ी पोशाक विशेष रूप से फ्रांस में अनुकूलित की गई थी। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रसिद्ध डिजाइन मास्टर का एकमात्र काम है। यह अद्वितीय है और कहा जाता है कि इसकी कीमत 10 मिलियन से अधिक है। सू किंग सू परिवार की इकलौती बेटी है। सू परिवार के लिए अपनी बेटी की सगाई के लिए करोड़ों डॉलर की पोशाक बनवाना उचित है। सू किंग, तुम्हें अपने परिवार को देखना होगा। अभी तुम उस लुओ कियान से पूछ रहे थे कि क्या वह उससे शादी करेगी। तुम्हारे लिए बाई मोफेंग के बारे में बात करना बहुत ज़्यादा है। ये सिर्फ खाना और देखना नहीं है। इसमें क्या है पॉट? लुओ शुया एक लंबी काली पोशाक में बदल गई, ऊंची एड़ी में चली गई, दरवाजे के सामने झुक गई और बुदबुदाने लगी। क्या? ये सुनकर मिस सू का चेहरा अचानक ठंडा हो गया। वह अचानक आगे बढ़ी और मेज पर रखे परफ्यूम को उठाया और जोर से जमीन पर फेंक दिया। अचानक ड्रेसिंग रूम खुशबू से भर गया। कई मेकअप आर्टिस्ट डर के मारे दो कदम पीछे हट गए और बिना कुछ बोले चुपचाप खड़े हो गए। वे सभी सबसे बुजुर्ग महिला के स्वभाव को जानते थे, लेकिन किसी ने कुछ कहने की हिम्मत नहीं की। सू किंग, नाराज मत होइए। मुझे नहीं लगता कि यह मास्टर बाई की गलती है, ये सब लुओ कियान की गलती है। लुओ शुया ने सू किंग के ठंडे चेहरे को देखा, उसकी आंखें चमक उठी। वह सू किंग के पास पहुंची और फुसफुसाया, क्विंग एर, आप लुओ कियान के स्वभाव को भी जानते हैं। वह बहुत घमंडी है, उसे दूसरों के साथ बहस करना पसंद नहीं है, लेकिन वास्तव में वह जिद्दी है। अगर वह कुछ नहीं करना चाहती है तो चाहे आप उसे कितना भी मजबूर करें, ये बेकार होगा। तो वह इस बार आपके आने पर सहमत होकर बहुत खुश है। शायद यह उसके भाई के लिए नहीं, बल्कि मास्टर बाई के लिए है। सू किंग का चेहरा तेजी से बदसूरत हो गया। उसने अपने सामने लकड़ी की कंघी को इतनी जोर से पकड़ा कि वह लगभग टूट गई। क्या आप उसके लिए तैयार हैं जो मैंने आपको पहले बताया था? सू किंग ने दांत पीसते हुए पूछा। लुओ शुया ने जल्दी से सिर हिलाया, चिंता मत करो, सब कुछ तैयार है। इस बार मैं उसे पूरी खुराक दूंगी ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि वह एक फूहड़ बन जाए। कियानरो ने फोटो लेने के लिए किसी की भी व्यवस्था की है और लुओ शुया निश्चित रूप से ऐसा करेगी, इसे कल करें।
कियान एक नया अश्लील फोटो पोर्टल बना सकता है। नहीं, मैंने अपना मन बदल दिया है। सू किंग अचानक उठ खड़ी हुई। आह, बदल गया, आपका मन बदल गया। लुओ शुआ ये सोचकर स्तब्ध रह गई कि वह अब लुओ कियान को दंडित नहीं करना चाहती थी और जल्दी से कहा, किंग एर, वह लुओ कियान जानबूझकर बाई मोफेंग को पाने के लिए कड़ी मेहनत कर रही है उसके बारे में सोचने के लिए, क्या ये संभव है कि यह स्वर क्या आप इसे निगल सकते हैं? उसने अपनी पहचान बताई, जाओ और सड़क पर कुछ लोगों को ढूंढो। पचास साल से अधिक उम्र का एक बेघर आदमी आया और उन्हें दवा दी और इंतजार करने के लिए कमरे में भेज दिया। उसने अपनी मुट्ठियां भींच ली, अपने होठों के कोने ऊपर उठा लिए और उपहास किया। यदि आप उससे किसी पुरुष को चुराने का साहस करते हैं तो उसे क्रूर होने के लिए अमेलिया सु को दोष न दें। लुओ कियान कोने में अकेली बैठी चुपचाप मिठाई खा रही थी, एक पारदर्शी व्यक्ति की तरह जितना संभव हो सके अपनी उपस्थिति कम करने की कोशिश कर रही थी। लेकिन जो लोग आज सू किंग की सगाई की पार्टी में आए थे, उन उच्च वर्ग के लोगों के अलावा कई कॉलेज के सहपाठी भी थे, जिनमें से सभी लुओ कियान को जानते थे। अरे, क्या ये लुओ कियान नहीं है? आप भी यहाँ क्यों हैं? क्या सू किंग के साथ आपके संबंध खराब नहीं हैं? एक महिला सहपाठी कॉकटेल लेकर आई। क्या तुमने नहीं देखा कि वह वही थी जिसने अभी अभी बाई परिवार के युवा मास्टर के साथ संबंध बनाए थे? उसकी वजह से बाई कियानरो को पीटा गया था। एक और महिला सहपाठी आ गई। जो कोई भी सू किंग के करीब है वह निश्चित रूप से लुओ कियान का कट्टर दुश्मन है और निश्चित रूप से व्यंग्यात्मक टिप्पणी करेगा। क्या उसे रखा नहीं जा रहा है? वह बाई मोफेंग को बहकाने के लिए क्यों आई थी और उसे डर नहीं था कि उसका प्रेमी उसे गला दबाकर मार देगा? उद्धरण चिन्ह रखा गया। हाँ, उसने जो पोशाक पहनी है उसे देखो। इसकी कीमत हजारों में है। जब वह स्कूल में थी तो वह जो कपड़े पहनती थी वे दसियों युआन की कीमत वाले स्ट्रीट स्टॉल के सामान थे। अगर उसकी देखभाल नहीं की गई होती तो वह इतने महंगे कपड़े कैसे खरीद पाती? क्या आपने पर्याप्त कहा? लुओ कियान का हाथ पकड़ना कप अचानक कड़ा हो गया, उसका चेहरा अचानक ठंडा हो गया। वह उठ खड़ी हुई, बर्फ जैसी आंखों से अपने सामने दो लोगों को देखा और ठंडे स्वर में कहा, मैं जो पहनती हूँ वह मेरा अपना व्यवसाय है। इसका आपसे क्या लेना देना है? आठवें पो। आप कौन बात कर रहे हैं के बारे में? आठवीं पो। लुओ कियान उसने भौहें चढ़ा ली और काट लिया उसके होंठ, उसके चेहरे पर गुस्सा और भी मजबूत होता जा रहा है। इसी समय एक कोने में एक लंबा आदमी रेड वाइन पी रहा था और हल्के से उसे देख रहा था।
ceo, क्या आप चाहते हैं कि मैं आऊं? गू जेन एक तरफ खड़ा हो गया, अपने ceo के चेहरे की ओर देखते हुए, और क्रोध से पूछा। ceo ने आज सभी मनोरंजन से इनकार कर दिया और वास्तव में यहाँ मिस लुओ का अनुसरण किया। मैं आज सैकड़ों करोड़ रुपए के अनुबंध पर हस्ताक्षर कर सकता था, लेकिन किसने सोचा होगा कि ceo इसे इस तरह आगे बढ़ा देंगे। मू यूंजिन ने ठंडे भाव से शराब का एक घूंट लिया। दूर से घिरी हुई छोटी महिला को देखकर उसकी भौहें चुवान के चरित्र पर कसकर टिक गईं। देखा जा सकता है कि म्यूदा इस वक्त बेहद खराब मूड में है। हालांकि उसने फिर भी गू जेन की ओर अपना हाथ लहराया, ये दर्शाता है कि वहां जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन ठंडी आंखों ने लुओ कियान को एक पल के लिए भी नहीं छोड़ा। क्या आपने इस छोटी लड़की को नहीं बताया कि अगर कोई उसे परेशान करेगा तो वह साहपूर्वक उसका जवाब देगी? उसके साथ मू युनजिन, उसके साथ कुछ भी करने की हिम्मत कौन करेगा? उम्मीदों पर खरा नहीं उतरने के कारण म्यूदा वास्तव में लुओ कियान से नाराज थे। ये सिर्फ दो महिलाएं हैं, उनमें से प्रत्येक को अपना गुस्सा शांत करने के लिए कुछ थप्पड़ मारना अच्छा है। वहां डांट फटकार का युद्ध और भी भयंकर हो गया। दोनों लड़कियों ने लुओ कियान को घेर लिया और बिना रुके श्राप दिया, और जो शब्द उसने कहे वे और भी बदतर होते जा रहे थे। देर सवेर तुम्हारे जैसी हजारों लोगों के लिए खिलौना बन जाएगी। लुओ कियान, मैं उस दिन का इंतजार कर रही हूँ जब तुम गिरोगे। तुम साधारण कपड़े भी नहीं खरीद पाओगे, स्कर्ट तो दूर की बात है, हजारों युआन की कीमत। दोनों ने बहुत ज्यादा कहा, यहाँ तक कि आगे बढ़ने के लिए शराब भी अपने हाथों में उठा ली। ये देखकर लुओ कियान ने भौहें चढ़ा दी। वह भोज में परेशानी पैदा नहीं करना चाहती थी, लेकिन इन दोनों लोगों का व्यवहार उसके लिए सचमुच असहनीय था। सामने वाली महिला के ड्रिंक से बचते हुए वह अचानक दो कदम पीछे हट गई और साथ ही सीधे उसके हाथ में पकड़ा ड्रिंक फेंक दिया। वह गलती से अपनी पकड़ खो बैठी और शराब का गिलास भी बाहर गिर गया। ये पूर्ण आश्चर्य था। वाइन का गिलास उस लड़की के सिर पर लगा जिसने पहले लुओ कियान को उकसाया था, जिससे वह खूबसूरती से खिल गया। आह! लड़की चिल्लाए। हर जगह खून बिखरा हुआ था, दिल दहला देने वाला था। लुओ कियान भी डरी हुई थी, उसे उम्मीद नहीं थी कि वह चूक जाएगी। लुओ कियान, तुम किसी को मारना चाहते हो? बाद में लड़की को एहसास हुआ और वह अपने साथी की मदद करने के लिए दौड़ी। उसने लुओ कियान की ओर देखा और आरोप लगाया, अगर वेई को कुछ होता है तो पकड़े जाने तक इंतजार करो। क्या हो रहा है? मैंने सुना है कि लुओ कियान नाम के व्यक्ति ने किसी को पीटा है।
हाँ, फिर भी मैंने देखा खून। थोड़ी देर तक मेहमान इसके बारे में बात कर रहे थे। क्रूज जहाजों पर निजी डॉक्टर होते हैं। निजी डॉक्टर तुरंत प्राथमिक चिकित्सा किट लेकर पहुंचे और मौके पर बचाव प्रदान किया। ये लुओ कियान था जिसने वेई वेई को मारा। उसे जल्दी से पकड़ो और उसे भागने मत दो। लड़की ने भोज में भाग लेने वाले एक पुरुष सहपाठी को बुलाया और लुओ कियान को ब्लॉक कर दिया, इस डर से कि वह भाग जाएगी। क्या चल रहा है? इसी समय भोज का नायक प्रकट हुआ। सू किंग ने पहले ही अपने कपड़े बदल लिए थे और मेकअप कर लिया था। उसने नीले रंग की फर्श लंबाई वाली स्कर्ट पहनी हुई थी। स्कर्ट पर लगे हीरे आकाश में सितारों की तरह चमकदार थे। उसके बाद बाइक यानरो और लुओ शुया थे। उसके पीछे सात आठ लोग थे जो उसकी स्कर्ट उठाए हुए थे। एक धनी परिवार से आने के कारण उसका हर कदम बहुमूल्य है। इस प्रकार का बड़प्पन बचपन से ही विकसित किया गया है। उसने लुओ कियान को ठंडे और अहंकारी चेहरे से देखा और ठंडे स्वर में बोली। वह अपनी सगाई की पार्टी में खलल डालने के लिए लुओ कियान से बहुत असंतुष्ट थी। सू किंग, ये लुओ कियान ही थी जिसने वेई वेई को हराया था। जब हम सहपाठी के रूप में मिले तो हम बस पुराने दिनों को याद कर रहे थे। कौन जानता था कि वह ऐसा करेगी। वेई वेई वाली लड़की ने गुस्से में कहा, जहां तक इस तथ्य की बात है कि उसे रखा गया था, फिर हमने सुना कि दूसरों ने क्या कहा, इसलिए हमने उससे कुछ सवाल पूछे, फिर वह किसी को नहीं मारेगी। वेई वेई का सिर टूट गया है। उसने जानबूझकर समर्थन शब्द जोर से कहा। उपस्थित लोगों ने लुओ कियान को तिरस्कार की दृष्टि से देखा। कियान कियान, क्या तुम्हें किसी ने बंधक बनाकर रखा है? सू किंग का चेहरा बदल गया और उसने थोड़ी चिंता के साथ लुओ कियान की ओर देखा। कियान कियान, तुम मुझे क्यों नहीं बताते कि तुम्हें क्या कठिनाइयां हैं? हम सभी बहनें हैं, क्या हम कर सकते हैं? मैं तुम्हारी मदद जरूर करूंगा। तुम इस तरह खुद को कैसे बर्बाद कर सकती हो? सू परिवार की कुलीन छोटी राजकुमारी अभिनय में भी बहुत अच्छी है। दीदी, कोई आश्चर्य नहीं कि आप कभी घर नहीं आती और अपने माता पिता के साथ रिश्ता तोड़ देती हैं। ये पता चला कि आपको गोद लिया जा रहा है। इस समय लुओ शुआ भी मदद के लिए सामने आई। वह आगे बढ़ी, लुओ कियान की बांह पकड़ ली, भौहें चढ़ा ली और कहा, बहन, हालांकि आप लुओ परिवार की गोद ली हुई बेटी हैं, लेकिन आपके माता पिता ने आपके साथ बुरा व्यवहार नहीं किया है। आपको ये कदम क्यों उठाना पड़ा? वह और सू किंग, आप और मैं एक दूसरे के साथ बहुत अच्छा समन्वय रखते हैं। ऐसा लग रहा था कि लुओ कियान का सचमुच ख्याल रखा जा रहा था।
हालांकि वेई वेई, जो लुओ कियान से घायल हो गई थी, का बहुत खून बह गया था, कम से कम उसे कांच के टुकड़ों से खरोंच आई थी। पट्टी बांधने के बाद कोई बड़ी समस्या नहीं थी, लेकिन वेई वेई की मां नाराज थी। बदबूदार लड़की जिसे किसी ने रखा था, उसने हमारी बेटी को चोट पहुंचाने की हिम्मत की। क्या आपको लगता है कि आप बहुत लंबे समय तक जीवित रहे हैं? वेई वेई की मां भी इस क्रूज जहाज पर हैं। वह अभी भी एक अमीर महिला हैं, लेकिन उनकी गुणवत्ता अच्छी नहीं है। ये देखकर कि उसकी बेटी घायल हो गई है, उसने तुरंत शाप दिया और फिर हॉल में नौकर से कहा, मेरे लिए शराब की दो बोतलें लाओ, मैं इस छोटी लड़की को मौत के घाट उतार दूंगा। लुओ कियान की अभिव्यक्ति बदल गई, लेकिन वह पीछे नहीं हटी। सभी की तिरस्कार भरी नजरों का सामना करते हुए उसने धीरे से कहा, मैडम, वह आपकी बेटी थी जिसने सबसे पहले मुझे अपने शब्दों से गंभीर रूप से आहत किया था, और उसने पहले कदम भी उठाया। मैं सिर्फ आत्मरक्षा में काम कर रहा था। मुझे इससे बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। तुम इस तरह मेरा अपमान कर रहे हो। पुलिस को बुलाओ और मानहानि का मुकदमा करो। हालांकि वह लोगों से घिरी हुई थी, लेकिन उसका फिगर बहुत खूबसूरत था। लेकिन इस वक्त वह न तो छुप रही थी और न ही डर रही थी और उसकी आंखों में जो ठंडक और तीखापन था, वह और भी भयावह था। उसकी नज़र से चौंककर सामने मौज मस्ती देख रहे कुछ लोग शांति से कुछ कदम पीछे हट गए। सू किंग ने बाइक यानरो पर एक नज़र डाली। बाइक यानरो ने समझा, एक कदम आगे बढ़ाया और मुस्कुराते हुए कहा, लुओ कियान, लोगों को धोखा देने के लिए इस चाल का उपयोग न करें। हम पुराने सहपाठी हैं। हर कोई जानता है कि आप पहले कैसे थे। आप दर्जनों युआन के सड़क के कपड़े पहनते हैं। अरे, मैंने कई वर्षों तक स्नीकर्स की एक जोड़ी पहनी है और उन्हें बदलने के इच्छुक होने से पहले तलवे खराब हो गए हैं। अब आप देखें, हालांकि आपने जो स्कर्ट पहनी है वह बहुत मूल्यवान नहीं है, लेकिन इसकी कीमत हजारों में है डॉलर। मुझे डर है कि ये दसियों हजार डॉलर वही हैं जो आपके पास पहले थे। सभी कपड़े मिलाकर पैसे के लायक नहीं हैं। टी क्यू ए वन और आपके जूते और असली चमड़े के बैग, ये भी बहुत खराब नहीं हैं। क्या आप इन्हें अपने साथ खरीद सकते हैं अपनी क्षमता? उद्धरण चिन्ह। तो आप दूसरों की बदनामी को अलविदा कह रहे हैं। अपराध करने से पहले आपको पहले खुद को जांचना चाहिए कि क्या दूसरे झूठ बोल रहे हैं या आप बेशर्म हैं।
इन शब्दों ने निस्संदेह सभी को लुओ कियान के प्रति और अधिक संदिग्ध बना दिया। लुओ कियान अवाक रह गया और कुछ देर तक कुछ बता नहीं सका। ये सही है, उसकी क्षमता के आधार पर वह वास्तव में ये कपड़े नहीं खरीद सकती। जहां तक समर्थन की बात है, क्या वह मायने रखती है? शायद अधिक से अधिक यह उन कई महिला साथियों में से एक है जिसे वह व्यक्ति देखते नहीं थकता। वह म्यू युंजन के विचारों को समझ नहीं सकी। उसके बारे में सोचते सोचते उसकी खूबसूरत आंखों में उदासी की लहर दौड़ गई। और बाई कियानरो ने आगे कहा, मेरा भाई पहले मुझे स्कूल से लेने गया था। तुम्हें मेरे भाई की पहचान और पैसे पर मोह था, इसलिए तुमने उसे बहकाना शुरू कर दिया। सौभाग्य से मेरे भाई की आंखें उज्ज्वल हैं और अंततः तुमने मुझे चुना। किंग र, आप एक अच्छी लड़की हैं, अन्यथा हमारा बाई परिवार आपसे धोखा नहीं खाता। जब उसने ये कहा तो बाई कियानरो का चेहरा खुशी से भर गया। लुओ कियान को इस तरह अपमानित करने में सक्षम होने पर वह वास्तव में खुश थी। कियानरो, पहले जो हुआ उसके बारे में बात मत करो। वह मेरी बहन भी है, चाहे उसने कुछ भी कहा हो। वह उस समय भ्रमित हो गई होगी। लुओ शुआ ने जल्दी से बात की। ऐसा प्रतीत होता है कि वह लुओ कियान के लिए विनती कर रही थी, लेकिन वास्तव में वह जानबूझकर थी मामले की पुष्टि की। सभी ने सोचा कि लुओ कियान ने वास्तव में बाई मुफेंग को बहकाया था।